वेलकम तो माई चैनल दोस्तों! दोस्तों आज की वीडियो फिरसे मैं haircare बनाने चाहरी हूँ क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आए है मेरी वीडियो पर कि उन्हें मेरे जो भी वीडियो नोने देखे है haircare पर उन्हें कोई भी फायदा नहीं हो रहा है तो बहुत जाए बना देती हूं एक मांसून हैर केर पे भी वीडियो बनाई हुई है दोस्तों आप लोग एक बार होसे भी ज़रूर चेक आउट कर लिजेगा काफी सारी टेप्स मैंने उसमें बताए है दोस्तों और ऐसा नहीं है मैंने अपने उपर चीजों को पहले अपला मेरे उपर से टाइफाइट के वज़े से मेरे बाल बहुत सादा जड़ रहे थे दोस्तों इस वज़े से मैंने कुछ फॉर्मुला अपनाया एक तो टाइफाइट का ट्रिट्मेंट अलग चल रहा था दूसरा बाल रॉफ हो गए थे और बहुत सारी चीजे थी मेरे साथ त दोस्तों कुछ और टेप्स हैं जो मैं फॉलो करती हूं और हर चीज को प्रति दिन करना जो है पॉसिबल किसी के लिए भी नहीं होता है मेरे भी नहीं है पॉसिबल मैं आपको भी नहीं कौँगी कि एवरी डे आप ये करिये लेकिन पंदरा दिन में एक बार इन सारी चीज दोस्तों और सबसे पहली बात जिन लोगों को ताइफाइड है थायराइड है किसी भी तरह की बीमारी है वह सबसे पहले हमारे नाखुनों पर और हमारे बालों पर दिखाई देती है दोस्तों तो मैंने पहले भी ये कहा है कि पेट संबंदी समस्या होती है जो भी या शरी जरूर को बता देती हूं कि जरूर कीज़े डीप आयलिंग में हम नारियल का तेल जो है और कैस्टर ओयल और तिल का तेल अप्लाई कर सकते हैं जरूरी नहीं सबकी बहुत-बहुत मात्रा लेना आप पीन से चार ओयल लेजे और उन्हें जो है अपने बालों की लैंथ या सब अपने बालों के अच्छी डीप केज़कर छींच कांच करते हुए कि गया बालों को आएड और ठीप और या संतमालं करते हुएं ही य दोस्तों की ब्लड सर्कूलेशन इन्क्रीशन होता है तो वही हमारे बालों और में स्काल्ब के वी होती है कि हम नहीं कोई ची फेस्त प कर रहे हैं तो खाली फिंगर्स को ही तोड़ा 2-3 मिनिट हमें मसाच कर ली अपने बालों पे तो जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो इंक्रीज होता है और बालों का ज़ड़ना कम होता है दोस्तों जबर्दस्तिक किसी भी तरह के हैर स्टाइल में बालों को कसी नहीं उन्हें अपनी कंगी किसी दूसरे के साथ शेर मत कीजिए तो यह बहुत सारी तरह की देखभाल है आप आवले को खाईए अलसी जो होते हैं दोस्तों अगर आपको वह खाना पसंद नहीं है क्योंकि वह लसलसी होती है तो आप एक चमच नियम बनाईए कि एक चमच उसे मुमें डा किया इस तरह की चीज मैंने की दोस्तों और अकले के बस की चीजे नहीं होती है हमारी बॉडी में हर एक तरह की चीज होनी चाहिए आजकर लोग जो है वो डाइटिंग कर रहे है तो पोश्रें की चीजे तो वो लेते नहीं है तो उनके लिए ज़रूरी है कि आप सारे फ्र अपने तेल में एलोवेरा जेल एड़ कीजे और उस मिक्सचर को अपने बालों में अच्छी तरह से जड़ो में लगाई है और एक घंटा उसे रखने के बाद कोई भी माइल शेंपू लीज और उससे वाश आउट कर दीजे आपको फर्क ज़रूर देखेगा क्यूकि तिल का तेल बनाईएगा दोस्तों और मार्केट में भी एवलेबिल हैं आप मार्केट से भी ले सकते हैं अलोवेरा जेल आपको घर में हो तुकिक अधरवाइस पाता जले या जो भी आपको ठीक सूट करता हो आप उसे अपलाई करिए आपको ज़रूर फायदा होगा दोस्तों आपको यही शारे चीज़े देखने को मिलेंगी लेकिं किसी भी चीज को ट्राइ करने से पहले आपको अपनी बॉडि की व्यादी को भी दूर करना होगा जो आपके अंदर देखना होगा कहीं ए अरन कैलिशिम इन सब चीज़ों की कमी तुने है अगर है तो आपको दूर जो भी परज्दिक पसंदः दृही पसंदः विपति बजर विःट-दाई belle लेवी ऐा फसे के तो से पाइब होगी रखन कीज़ भुशी विल्हारा थे रखन की घुड़ी जामिल थेज़ वह interact कि लगता है कि कोई भी बाहर के प्रोडक्ट्स अपने बालों पर इस्तमाल करने से बहताँ है कि हम घर में बनी हुई चीज़े से स्तमाल करें, मेहंदी यह सब बहुत पुराने नुस्खे होते हैं दोस्तों जो वापस लटकार रहे हैं , चाहे आप प्याज का पेस्ट देख आप अलसी रेख लीजे, आप तिल का तेल, आवले का तेल, यह सारी चीज़ें देख लीजे दोस्तों, तो यह सब आप भर में भी कर सकते हैं, और यह सब करने के बाद आप देखिए कि आपको जरूर लाव होगा, और रही मेरे बालों की बाद, तो हाँ, हैर फॉल मेरा तो यह सब कर लेती हूं, जब भी मुझे वक्त मिलता है मैं फिंगर से हल्का हलका हलका मसाज करती रहती हूं तो फ्लड सर्पलिशन भी इंट्रीज हो सकता है, बावारामदे ने बताया था अपने नेल्स को इस तरह से रफ कर ये, तो यह समय नहीं कर पाती है, लेकिन जो समय लग जाता है, आप लोग बेट कीजे, आपको ज़रूर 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 लाब होगा, और बहुत जादा प्रोड़क्ट्स अगर आपको नहीं सूट हो रहे हैं, तो मेरे कहने पर या किसी और पर्चेस कीजे, उन्हें मत अपलाई कीजे, क्योंकि हर चीज हर किसी को स नमस्या हो, तो मुझे जरूर बताईएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तक तक ले जिखे, टाटा, बाई बाई